जय हिंद दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की वीडियो का टॉपिक है कि महाराष्ट्र में डीएसपी की ट्रेनिंग किस टाइप से होती है, उसके बाद वहाँ क्या-क्या सिखाया जाता है, किस टाइप से फील्ड ट्रेनिंग होती है, इसके बारे में जानकारी दूंगी। जानकारी से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले बता दूं कि जब आप महाराष्ट्र का पीएससी एग्ज़ाम फाइनली क्वालिफाई कर लेंगे तो उसके बाद दो से तीन महीने के अंदर आपको कॉल लेटर मिलेगा ट्रेनिंग सेंटर में जाने के लिए। उस ट्रेनिंग सेंटर में जाने के जो एड्रेस है उसके साथ आप अपने बैग में क्या-क्या लेके जाएंगे और उसके बाद उसमें टाइम, आपका नाम, सारी चीज़ें उसमें लिखी हुई होगी। दोस्तों, जैसे ही आप ट्रेनिंग सेंटर में पहुंचेंगे तो यहाँ किस ट्रेनिंग सेंटर में पहुंचेंगे आप, इसकी जानकारी दे दूं कि सबसे पहले आपका होगा फाउंडेशन कोर्स, और आपका फाउंडेशन कोर्स जो होगा वह होता है महाराष्ट्र एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेनिंग एकेडमी में। जो इसका नाम है वो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा और लोकेशन भी। जैसे ही आपका तीन महीने का फाउंडेशन ट्रेनिंग पूरा हो जाएगा तो उसके बाद आपको डीएसपी ट्रेनिंग के लिए भेजा जाएगा। आपके जो डीएसपी ट्रेनिंग सेंटर का नाम है वह है महाराष्ट्र पुलिस एकेडमी, जो कि नासिक में है। वहाँ पर आपको भेजा जाएगा। वहाँ आपके फाइनली अब डीएसपी के लिए जो ट्रेनिंग है वह स्टार्ट होगी। जैसे ही आप डीएसपी ट्रेनिंग सेंटर में पहुँचेंगे तो यहाँ पर जो छोटी-मोटी सुविधाएं होती हैं, जो नियम कानून है, वो सेम वैसे ही होता है जैसे महाराष्ट्र एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेनिंग एकेडमी में है। यहाँ पर अंतर आएगा कि यहाँ पर आपको जो पढ़ाई कराई जाएगी, जो चीज़ें सिखाई जाएंगी, उसमें अंतर आएगा। जब आपकी क्लासेस होंगी तो क्लासेस में आपको बहुत सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी। सबसे पहले आपको पुलिस व्यवस्था से संबंधित चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। अब बताऊं कि पुलिस व्यवस्था में कई सारी चीज़ें यूज होती हैं, जैसे कि लॉ यूज होता है तो आपको लॉ पढ़ाया जाएगा, सीआरपीसी यूज होता है तो सीआरपीसी पढ़ाया जाएगा, आपके आईपीसी भी पढ़ाया जाएगा क्योंकि आईपीसी का भी यूज पुलिस व्यवस्था में सबसे ज़्यादा होता है। इसके बाद जब आप फाइनली ये सब चीज़ें पढ़ लेते हैं तो इसके बाद आपको कई और चीज़ें पढ़ाई जाती हैं, जैसे कि यातायात प्रबंधन अधिनियम, ये सब चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। फिर उसके बाद आपको आपदा प्रबंधन अधिनियम भी पढ़ाया जाएगा। तो इस टाइप से कई सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। साथ में यहाँ पर प्रशासनिक, मतलब कि राज्य का प्रशासन व्यवस्था और पुलिस व्यवस्था क्या है, इसके बारे में भी आपको पढ़ाया जाएगा। और बता दूं कि ये पढ़ाने का तरीका दो तीन टाइप का अलग-अलग होता है। पहला टाइप होता है कि आप नॉर्मली क्लास में बैठेंगे और आपको कोई टीचर या प्रोफेसर आकर के लेक्चर देंगे। दूसरी चीज़ होती है कि आपको कोई टॉपिक दे दिया जाएगा और उस टॉपिक में आपको रोल करना होगा। और तीसरी चीज़ जो होती है पढ़ाने के लिए वो यह होता है कि कोई मूवी का सीन ले लिया जाता है। ऐसे देखे होंगे कि इंडिया में कई सारे मूवी हैं, उस मूवी से अगर इम्पॉर्टेंट चीज़ उठाया जाए तो वह पढ़ने में बहुत सारे इम्पॉर्टेंट होता है। तो वही मूवी का कोई सीन ले लिया जाता है और उसके ज़रिए आपको सिखाया जाता है।
दोस्तों, यहाँ पर मैंने कई सारी चीज़ें बताई, ये सारी ट्रेनिंग इंडोर ट्रेनिंग में आती है। इसके बाद जो ट्रेनिंग होगी वो होती है आउटडोर ट्रेनिंग। आउटडोर ट्रेनिंग में कई सारे पार्ट्स होते हैं, इन पार्ट्स में भी कई सारे इंटरेस्टिंग चीज़ें होती हैं। आउटडोर में बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, जैसे कि आपका सबसे पहले होगा फिटनेस रिलेटेड। फिटनेस रिलेटेड में आपका जैसे कि योगा हो गया, जिम है, फिर दौड़ना, स्विम करना, फिर जो हॉर्स राइडिंग है, ये सारी चीज़ें इसी में होती हैं। इसके बाद आउटडोर में जो दूसरी ट्रेनिंग होती है वो होती है वेपन्स का यूज कैसे करें, मतलब कि हथियारों का यूज कैसे करना है, ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई जाती हैं। आपको बहुत सारे हथियार हैं वो चलाने को मिलेगा, वहाँ पर सिखाया जाएगा, तो बहुत ज़्यादा मज़ा आता है ये सब चीज़ों को सीखने में। इसके बाद आउटडोर में जो तीसरी ट्रेनिंग होती है वो होती है ड्राइविंग से रिलेटेड, जिसमें आपको कई सारे बड़े-बड़े वाहन मिलते हैं, उस वाहन को कैस किस टाइप से चलाना है, ये सब चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं। दोस्तों, ये तो था पढ़ाई से रिलेटेड जानकारी कि वहाँ क्या-क्या चीज़ें पढ़ाई और सिखाई जाती हैं। इसके बाद कुछ आ, मस्ती वाली चीज़ें भी होती हैं, जैसे कि एनुअल फंक्शन होते हैं, उस एनुअल फंक्शन में आपके राज्य में कौन-कौन सी चीज़ें हैं, फिर उसके बाद पूरे इंडिया में कौन-कौन से जो त्यौहार हैं मनाए जाते हैं, उन सब चीज़ों का जो रोल है वहाँ पर किया जाता है। आपको कई सारे नाच गाना ये सारी चीज़ मतलब डांस होंगे, वहाँ पर सॉन्ग भी गाया जाता है, कई सारे नाटक भी होते हैं, तो ये सारी चीज़ें मौज मस्ती में होती हैं। इसके बाद गेम का भी ऑफ़र होता है कि आप अपने अनुसार अपने पसंद के हिसाब से गेम खेल सकते हैं। फिर उसके बाद जो चीज़ें होती हैं, फिर फील्ड ट्रेनिंग होती है। फील्ड ट्रेनिंग में यह होता है कि आपको कुछ दिनों के लिए कई सारे ज़िला तहसील में भेज दिया जाएगा। आप डीएसपी के रूप में जैसे यहाँ ट्रेनिंग ले रहे हैं तो डीएसपी के बाद आपको जब ज़िला में भेजा जाएगा तो वहाँ पर कई सारे थाना हैं, तो थाना में थाना अध्यक्ष के रूप में काम करने को मौका मिलेगा। यहाँ पर बता दूँ कि थाना अध्यक्ष के रूप में आप काम तो करेंगे, लेकिन किसी ऊंचे अधिकारी के अंडर में काम करते हैं। वो आपके काम को जो देखते रहते हैं, फिर उसके बाद वो रिपोर्ट तैयार करते हैं कि आपका ने काम किस टाइप से किया और इस रिपोर्ट को ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में भेज देते हैं। इसके बाद आपको जब वापस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जाएंगे तो वहाँ पर आपका एग्ज़ाम होगा और इस एग्ज़ाम में आपको पास होना कंपलसरी होता है। यहाँ पर इसके बाद ये भी बता दूँ आपको, जब फील्ड ट्रेनिंग हो जाता है तो इसके बाद आपके कई सारे कैंपस होते हैं, छोटे-मोटे कैंपस होते हैं। वो कैंपस आप फाइनली जब पूरा कर लेते हैं और फाइनली ये जो टोटल मंथ होते हैं वो ट्रेनिंग का लगभग पूरे कम्प्लीटली आप जोड़ करके लेंगे तो दो साल का समय लग ही जाता है। ट्रेनिंग के दौरान ही आप जब फाउंडेशन कोर्स सीख रहे होते हैं तो उसी टाइम आपको जो स्टेट दर्शन है वो भी होता है, मतलब कि स्टेट टूर सात दिन का होता है, जिसमें आपके स्टेट के बारे में सब कुछ आपको दिखाया जाएगा और सिखाया भी जाएगा। तो स्टेट टूर होगा जहां बहुत सारे लोग, सभी लोग, सारे कैंडिडेट्स मिल करके मस्ती भी करते हैं और बहुत सारी चीज़ें आपको नई चीज़ें सीखने को भी मिलेंगी।
तो दोस्तों यह थी महाराष्ट्र में जो डीएसपी की ट्रेनिंग है किस टाइप से होती है इसके बारे में जानकारी। अगर आपको कोई और जानकारी चाहिए तो आप हमें प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें।